दोस्तो रेलवे गुरूफ डी में कितने नमबर आने पर आपको कौन सा काम करना पड़ेगा यानि कि आपको कौन सी पोस्ट मिलेगी और किस पोस्ट के लिए कितने नमबर होना जरूरी है तो दोस्तो इस वीडियो में हम आपको यही बात बताने वाले हैं कि रेलवे गुरू वो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर कर दीजे, आपको वीडियो के निचे शला आलने के सब्सक्राइब बटम दबा के चैनल को सब्सक्राइब करना है, अगर दोस्तों आपको वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक और अपने सभी दोस्तों में स सार पूरी जानकारी दोस्तों आप यह जो नोटिफिकेसन देख रहे हैं यह रेलवे गुरूफ डी का ओफीशिल नोटिफिकेसन है जो आप आर आरबी की किसी वेवसाइट के उपर जाकर डाउनलोड कर सकते हैं इसमें दोस्तों यहाँ पर आप यह देख सकते हैं पोस्त यहाँ पर दोस्तों यह जो आपको पोस्त दिखाई दे रही हैं यह रेलवे गुरूफ डी की तमाम पोस्त हैं इसमें आपको टोटल 28 पोस्त मिल जाती हैं जी हां दोस्तों रेलवे गुरूफ डी में टोटल 28 पोस्त हैं आपको इन 28 में से ही कोई एक पोस्त मिलेगी जब आपका selection होगा, अब हम आपको एक एक post का काम बताएंगे, और किस post में कितने number आएंगे, तो आपका selection होगा, वो भी आपको बता देते हैं, दोस्तों सबसे पहले आप यहाँ पर यह देखे, एक से लेकर हैं, और साथ number तक जो post आपको दिखाई दे रहे हैं, इनमें department है, इंजिनियरंग है, फिर इसके बाद में कि आप नीचे देखेंगे, तो आपको department mechanical दिखाई देगा, इसी परकार से दोस्तों आपको medical department, अलग-लग department मिलते हैं, अब हम आपको बताते हैं, कि post का क्या फरक है, तो दोस्तों पहली post ने आपर आप स्क्रिन के उपर देख सकते ह तो दोस्तों आपको simply करना क्या होगा, कि railway के जहां पर डिबे बनते हैं, कार खाना है, उसमें electricial का helper के रूप में काम करना होगा, जो भी आपको वरक्षोप में electricial होगा, इंजिनियर होगा, आपको उसका helper बनना होगा, उसे कुछ समान पकड़ाना, या उसकी कुछ काम में मदद करना, यह आपका काम होगा, helper का, इसके रहाँ दूसरा पद भी है, इसमें आपको AC का जो electricial होगा, उसकी help करनी होगी, ठीक है, इसके रहाँ तीसना पद है, यह भी helper का ही है, इसमें भी आपको जो नोर्मली इंजिनियर बगे रहते हैं, उनकी मदद करनी है, electrical department में, इसके रहाँ चोथा है, यहाँ पर power helper, यहनकी जो विदूत का काम होता है, line बगेरा का, आपको पता है, relevant light की जूद पढ़ती है, उनमें जो engineer लगे रहते हैं, उनकी help आपको करनी है, पाचवा help, train lighting, इसमें आपको helping करनी होगी, helper की मदद करनी होगी, यहनकी दोस्तों जो train इनमें light बगेरा लगी होती है, उसमें आपको जो engineer लगा होगा, उनकी शुदारेगा, आपको उनकी मदद करनी है, छटा है helper, electrical, TRD और TRS, इनमें भी आपको simply वही काम करना है, तो दोस्तों देखें, आप बात आती है, कि कितने नमर आने पर आपको कौन शी पोस्ट मिलेग इसमें आपने कभी देखा हो, तो railway में समान रखने के भी कुछ डिबबे आते हैं, उसमें जो आती है समान रखते हैं, आपको उने उतारना है, रखना है, इसके लिए जारू लगाने का काम, ये दोस्तों आपको इसमें करना होता है, इसलिए सबसे हाल पोस्ट इसे ही माना जाता है, और सबसे ज़्यादा मेहनत करने वाले पोस्ट भी से माना जाता है, तो दोस्तों गर आपके सबसे कम नमर आएंगे, कम से कम, यानि कटोफ में आपका लास्ट में नमर आएगा, 14 या 45 नमर के आसपास, तो आपको यह पोस्ट मिलेगी, लेकिन दोस्तों वैसे चोटा नहीं होता है, ये बात भी एक अलग से है, इसके लाँ दोस्तों आपके जो गेटमेन की पोस्ट है, इसमें भी कोग ज़्यादा हाड काम नहीं है, गेटमेन में सिंपली जहाँ पर रेलवे क्रोसिंग होती है, जहाँ पर रेलवे ट्रेन की पट्री हो, और फिसे काम ये बिल्कुल आज़सान साही करेंगे, बहुत ज़्यादा हाड काम नहीं है, इसमें दोस्तों अगर आपके अच्छे नमर आएंगे तो आपका सेलेक्शन होगा, वैसे दोस्तों सबसे सरल पोस्ट की बात करें, तो सबसे सरल जो आपकी ये मेडिकल डिपार्टमेंट म मेडिशन बगेरा, उनमें जो उनकी मदद करनी है, यानि कि दोस्तों बिल्कुल आसान काम कह सकते हैं, बहुत ज़्यादा हाड काम नहीं है, ऐसी बात नहीं है कि आपको कहीं पर धूप में जाने की ज़रूत है, इसके लगा दोस्तों कुछ और पद हैं जो हम आपको उतात है, वो तैक करता है, जो रेल आएगी, वो कौन सी पठ्री पर जाएगी, वहाँ पर पॉइंट को बदलने का काम करता है, तो दोस्तों ये काम भी बिल्कुल हाड है, इसके लाए आपका दोस्तों यहाँ पर जो एक होता है, रेलवे में जो आपकी पठ्रियां होती है, उन स इसलिए में आपको signal department की help करनी है यहाँ पर दोस्तों जो helper signal है यह पोस्टी विल्कुल इजी है इसमें भी आपको बहुत कम काम करना पड़ेगा जो signal वगरा काम होता है एक station से railway के दूसरे station तक आपको पता है तो दोस्तों यहाँ पर देखिए हमने आपको सभी जो पोस्ट है उनका काम लाग बता दिया है अगर दोस्तों आपके मन में और कोई सवाल हो तो आप वीडियो के नीचे comment कर पूछ सकते हैं वैसे दोस्तों आप वीडियो के नीचे comment कर यह बताएं कि आपके कितने number है और आपको कौन सी पोस्ट मिले और आप कौन सी पोस्ट लेना चाहते हैं, अगर दोस्तों आपको ये वीडियो अच्छा लगा है, तो वीडियो को लाइक जरूर कर दीजे, इसे हमारा मनुवर भटेगा, और वीडियो को अपने दोस्तों में आज आज आपके परिवार के लोग ह पर जरूर जाएं, थैंक यू, जै हिंद, जै भारत!